हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा चार के एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका के पर्यावरण के पाठ पाँच। इस पाठ का नाम है बच्चों अनीता की मधुमक्खियाँ। बच्चों, इस पाठ का जो पहला प्रश्न है वो है, मधुमक्खी के अलावा और कौन से कीड़े हैं जो समूह में रहते हैं? हमें पता है बच्चों, मधुमक्खियां समूह में रहती हैं, तो और ऐसे कीड़ों के नाम बताना है जो समूह में रहते हैं, यानी कि ग्रुप में रहते हैं। तो पहला नाम है दीमक, दीमक समूह में रहती है। दूसरा है चींटी, तीसरा है ततैया। ये ऐसे कीट हैं बच्चों, ऐसे कीड़े हैं जो कि समूह में रहते हैं। प्रश्न क्रमांक दो, यह है मधुमक्खी पालन के लिए सबसे अच्छा समय कब से कब तक होता है? तो बच्चों, इसके लिए सबसे अच्छा समय अक्टूबर से दिसंबर का होता है, क्योंकि इस टाइम पे बहुत सारे फूल खिलते हैं और मधुमक्खियों को किसकी आवश्यकता रहती है? फूलों के रस की। तो ये समय सबसे अच्छा रहता है मधुमक्खी पालन के लिए। प्रश्न क्रमांक तीन, चित्र में दिख रहे कीड़े को पहचान कर उसका नाम और उसका काम लिखिए। तो यहाँ पर हमें एक चित्र में एक कीड़ा दिख रहा है बच्चों, ये कीड़ा क्या है? मधुमक्खी है। ठीक है बच्चों, तो ये चित्र में दिख रहा कीड़ा मधुमक्खी है और इसका काम क्या है बच्चों? इसका काम है शहद बनाने का। तो इसका उत्तर हम इस तरीके से लिख सकते हैं, चित्र में दिख रहा कीड़ा मधुमक्खी है, यह शहद बनाने का काम करती है। तो इस प्रश्न क्रमांक चार, यह बच्चों स्कूल में यूनिफॉर्म क्यों होना चाहिए? तो बच्चों, स्कूल में यूनिफॉर्म अनुशासन के लिए होना चाहिए, क्योंकि अगर यूनिफॉर्म नहीं होगी तो क्या होगा बच्चों, क्या ना कोई भी बच्चा कैसे भी कपड़े पहन के आएगा। जैसे कि आपने देखा होगा लड़के कैसे कटे पिटे से जीन्स पहनते हैं, ठीक है, और किसी भी तरीके की हेयर स्टाइल, कोई बड़े बाल रखवा के आया, कोई कोई मतलब वो अनुशासनहीनता होगी कुल मिलाकर। तो स्कूल में यूनिफॉर्म होना चाहिए जिससे कि अनुशासन हो। तो इस प्रश्न क्रमांक पाँच, यह है अनीता के माता पिता उसे स्कूल में पढ़ाने के लिए किस प्रकार राजी हुए? तो बच्चों, इसका उत्तर मुझे मेरा थोड़ा सा गलत हो गया था, इसलिए मैंने यहाँ से काट दिया। मैं दूसरी जगह लिखकर आपको इसका उत्तर बताता हूँ। तो इसका उत्तर हमें देना है, गांव में एक टीचर द्वारा माँ पिताजी को समझाने पर माँ पिताजी मुझे स्कूल में पढ़ाने के लिए राजी हो गए। इस तरीके से आप इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। प्रश्न क्रमांक छः, ये है बच्चों, अनीता ने मधुमक्खी पालन के लिए पाँच हज़ार रुपये कैसे जमा किए? मतलब उसने प्लानिंग तो कर ली थी मधुमक्खी पालन खोलने के लिए, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे बच्चों। तो उसने क्या किया कि कुछ बच्चों को पढ़ाया, ट्यूशन जैसे पढ़ाते हैं ना, ट्यूशन पढ़ाया और है ना उनसे जो फीस आई और उस फीस को उसने जमा किया। इस तरीके से उसने पाँच हज़ार रुपये इकट्ठे किए और फिर उसने उन पाँच हज़ार रुपयों से मधुमक्खी पालन शुरू किया था। तो इस प्रश्न का उत्तर हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, अनीता ने स्कूल के बच्चों को पढ़ाकर मधुमक्खी पालने के लिए पाँच हज़ार रुपये जमा किए। प्रश्न क्रमांक सात, तो बच्चों दिए गए पैरा को उचित शब्द भरकर पूर्ण कीजिए। यहाँ पर हमें एक पैरा दिया है, बीच बीच में रिक्त स्थान है, उन रिक्त स्थानों में हमें कैसे भरना है। जैसे मधुमक्खी रिक्त स्थान में, तो रिक्त स्थान में हम हमें लिखना है छत्ते, ठीक है। छत्ते में एक रानी होती है जिसका कार्य अंडे देना होता है। छत्ते में कुछ नर भी होते हैं। छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मक्खियाँ होती हैं। ये शहद बनाने के लिए फूलों का रस ढूंढती हैं। तो इस प्रकार से आप प्रश्न क्रमांक सात के उत्तर को कर सकते हैं बच्चों। प्रश्न क्रमांक आठ, फूलों के रस से शहद बनाने के अलावा मधुमक्खियां और क्या-क्या काम करती हैं? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, शहद बनाने के अलावा मधुमक्खियां मिलजुल कर रहती हैं, अपने बच्चों को पालती हैं और अंडे देती हैं। इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक आठ के उत्तर को आप लिख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक नौ, चींटियां भी समूह में रहकर कार्य करती हैं। इनके समूह में कौन-कौन से प्रकार की चींटियां रहती हैं और ये अपना काम किस प्रकार करती हैं? तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं बच्चों, मधुमक्खियों की तरह ही चींटियां भी मिलजुल कर रहती हैं। रानी चींटियां अंडे देती हैं, सिपाही चींटी बिल का ध्यान रखती हैं और काम करने वाली चींटियां भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं। इसका मतलब ये हुआ बच्चों, चींटियों के झुंड में एक ही प्रकार की चींटियां नहीं होती, वो अलग-अलग प्रकार की होती हैं। कुछ रानी होती हैं जो कि अंडे देने का काम करती हैं, ठीक है। कुछ है ना उनमें सिपाही होते हैं। सिपाही का मतलब ये है कि जो बिल की रक्षा करते हैं, कहीं दूसरे कोई कीट पतंगे वगैरह उन पर आक्रमण करें तो वो उनसे लड़ते हैं, ठीक है। और है ना कुछ चींटियाँ ना काम करने वाली होती हैं जो कि खाना वगैरह ढूंढ के लाती हैं। तो मतलब अलग-अलग इनकी कैटेगरी होती है, ठीक है। अब बच्चों करेंगे हम प्रश्न क्रमांक दस को, जो है अनीता होलसेलर क्यों बनना चाहती है? तो इसका उत्तर आप इस तरीके से दे सकते हैं, अनीता होलसेलर इसलिए बनना चाहती है क्योंकि वह मधुमक्खी पालने वालों को शहद की सही कीमत दिलाने में मदद कर सके, इस इसलिए वो होलसेलर बनना चाहती है।